अगली खबर करोख करेंगे और अब बात कर लेते हैं मद्य प्रदेश के बाद 36 गड़ की जी हां 36 गड़ में हमर भाखा में पढ़ाई होगी अब ये महत्पूर्ण गोशना की है मुक्क्यमंत्री भूपेश बगेल ने शिक्षक दिवस के मौके पर शिक्षक दिवस पर प्रदेश के स्कूली बच्चों के लिए तीन बड़ी खोशनाय की है राज्य में 36 गड़ी भाशा को बढ़ावा देने सभी स्कूलों में अब सप्ताहा में एक दन 36 गड़ी और आदिवासी बुली की शिक्षा दी जाएगी राज्य सरकार इसके लिए श शिक्षा में 36 गड़ी भाशा से परिचत होंगे स्कूली शिक्षा में 36 गड़ी भाशा को सप्ताह में एक दिन अनिवार कर दिया है वहीं भारत की संस्कुती और परंपरा को बढ़ावा देने स्वामियात्मानन अंग्रेजी माध्यम स्कूलों में संस्कुत विश्य की जन्सिक और बौधिक पिकास करें तो हमर भाका में पढ़ाई होगी 36 कड में तो हमें आत्मानन अंग्रेजी स्कूल में एक क्लास संस्क्रीट कभी होगा चौंतिक अक्षा के बाद से कंप्यूटर प्लासिस अन्वाइर होगी और एक दिन सब्ताम एक दिन 36 गड़ी भासा में और जो अद्वासी अंचल है वहां उनकी भासा उनकी बोली में जा कुडूप हो जा है साद्री हो सर्विजिया हो जा है बस्तर में आप आए गोडी हलबी दूरला इसमें कारे होंगे तो ताकि बच्चे अपने जो मात्री भाशा है बोली है उसका उसका उन्याम हो सके अपनी बोली से भासा से जुड़े रहे इसके लिए इसका आश तो बाकी क्षेत्रों में चतीजगडी भाशा में पाच्रक्रम तयार होंगे सप्ता में एक दन चतीजगडी भाशा में पढ़ाई इस्थानिय भाशा को बढ़ावा मिलेगा इससे मुख्यमंत्री वुपेश पखेल का कहना है बच्चे चतीजगडी भाशा से परिचित हों और 36 घड़ी भाद्शा में सब्ता में एक दन पढ़ना अनिवारिक कर दिया गया है स्वामी आत्मान अंग्रेजी माध्यम स्कूलों में भी कंप्यूटर एजुकेशन अनिवारिक कर दिया गया है सीम भूपेश ने कहा कि शिक्षा ऐसी होनी चाहिए कि बालक का शाररिक मानसिक और बौधिक विकास हो सके यह तीन बड़ी खोशना है मुक्यमंत्री भूपेश पगेल ने 5 सी तंबर याने शिक्षक दिवस के मौके पर की है यह तोशना है देश के भविश्य यहने स्कूली बच्चेयों के लिए बेहत महत्पून है जहां स्कूलों में सब्ता में अब एक दन 36 गड़ में 36 गड़ी भाशा में बढ़ाई होगी उसके लिए बाकाइदा कोर्स भी तैयार कराया जा रहा है आदिवासी बोली भी सिखाई जाएगी शिक्षाविद जवाहर सूरी शेटी जी हमारे साथ जुड़ रहे हैं उनसे और बातचीत करते हैं इस विशे में जवाहर सूरी शेटी जी यह जो महत्पून घोशना शिक्षक दिवस के मौके पर की है बुपेश पखेल ने कीस तरह देख रहे हैं बच्चों की शाररिक विकास की बात कर रहे हैं चोटे कक्षाओं में जो प्रांती भाशा है और मात्र भाशा इन दोनों में दाल मेल बिठाकर पढ़ाना चाहिए तो पहतर समझ में आता है तो उन्होंने वही बात को दोहराया है जो शिक्षानीती में है दूसरी बात यह कि संस्कृत जो है वो पहले भी वाइकलपिक विशय हुआ कर दादा आप हिंदी या संस्कृत लीजिए दोनों में से एक तो वही चीज फिर से होने जारी तो अच्छी बात ही है यहां पर जवार जी अपसे यह भी जाना चाहेंगे कि क्या यह संभव हो पाएगा जब आज के समय में बच्चों कुछ जादा तर इंग्लिश में पढ़ाई के लिए आगे बढ़ा रहे हैं पेरिंस ऐसे स्कूलों में डाल रहे हैं वहां बच्चों की हिंदी इतनी खराब है तो सिफ एक दिन की छिकशा से क्या उन vos उन में कुछ बहतरी होगी जो चितीजगाडी भाषा के लिए जो कंगो अनके लिए था उनको चैने का इनो कि संभे जैनी में उनको ऊप्चे और वैकल्बिख मिसे नहीं आती हैं उनके लिए क्या एक दन काफी होगा पूरी संपूर्ण पढ़ाई उसमें ना हो इसलिए एक दिन कहा गया है और मेरे इसाथ से वो ठीक है एक दिन काफी होता है जवार सूरी शेटी जी आपने कहा कि ये अच्छा प्रयास से अच्छी पहल है और वाकई में हमारी संस्कृती परंपरा को जानने समझने का मौखा बच्चों को मिलेगा और आत्मान अंग्रेजी मीडियम जो स्कूल है वहाँ भी अब संस्कृत विशय को भी पढ़ाने के निर्देश दिये गए है चुकि आत्मान स्कूलों के बारे में यदि बात की जाए तो जिस तरह से मुक्वन्तुरी लगातार प्रयास कर रहे हैं उसकी बहतरी के लिए बच्चों को एक अच्छा भविश्य सरकारी स्कूल में पढ़ने के लिए उनको लेकर यदि आपसे हम जानना चाहेगी किस तरह की स्तिती फिलहाल आप देख रहे हैं किस और बहतर विकल्प या बहतर डवलप्मेंट की जरुत उसमें महसूस कर रहे हैं क्योंकि सिर्फ अंग्रेजी माध्यम कह देने से वो क्वालिटी मिंटेन होगी क्या यह बात सही है कि सिर्फ अंग्रेजी माध्यम कहने से क्वालिटी मिंटेन नहीं होती है जिस भाशा में बच्चा सोचता है याने मानली जैया हिंदी अच्छा तिसगड़ी जो भी है उसमें उसको उसकी सोच को बढ़ावा देना चाहिए अंग्रेजी दुनिया में अपनी पैचान बनाने के लिए होता है तो वो भी जरूरी भाग है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि कम आपनी परंपरा सब्सक्रिपी छोड़ दे और अदो संब्रचना पर जितना जोड़ दिया गया है उससे जादा अगर शिक्षा पर जो जोड़ दिया जाए तो बेहतर होगा जो बिलकुल बहुत बहुत शुक्रिया हम से जुड़ने के लिए जवाहर सूरी शेटी साहब और इसी के साथ तीन खबर सबकी नजर में फिलहा लगता है आए निच पर जारिये खबरों का सलसला आप बने रही है हमारे साथ नमस्कार